हेलो एवरीवन, आज का जो सेशन है क्लास 12th वालों के लिए है और ये जो टॉपिक आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं that is reconstitution of partnership. Reconstitution of partnership का अगर हम मीनिंग समझें तो सारा रिवीजन किया जाता है बुक्स ऑफ अकाउंट्स में, और ये रिवीजन किस चीज़ का होगा, जितने भी हमारे पास एसेट्स हैं, जितने भी हमारे पास लाइबिलिटीज़ हैं, उनकी वैल्यू रिवाइज की जाती है, पार्टनर्स के रेशियो में चेंजेस किया जाता है, जितने भी पुराने एक्युमुलेटेड रिजर्व्स और प्रॉफिट्स हैं उसका डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है। ये reconstitution, what are the reason of reconstitution, इसको पहले अच्छे से समझ लें, क्योंकि आपका जो क्लास 12th का सिलेबस है उसमें रिकॉन्स्टिट्यूशंस के जो कॉजेज़ हैं उसमें से एक्चुअली तो 5 कॉजेज़ हैं, लेकिन उस 5 में से 3 कारण को हम लोग एज अ सिलेबस में कंप्लीट करते हैं। एक है जब कोई प्रॉफिट में चेंजेस आता है, that is the topic change in profit sharing ratio. दूसरा, जब कोई नया पार्टनर फर्म को ज्वाइन करता है तब रिकॉन्स्टिट्यूशन होता है। तीसरा सिचुएशन डेथ का हो सकता है, डेथ ऑफ ए पार्टनर और रिटायरमेंट ऑफ ए पार्टनर। तो ये आप जो 3 रीज़न, अगर इसको ओवरऑल काउंट करें तो 4 रीज़न दिख रहे हैं। एक तो change in profit sharing ratio, दूसरा admission of a new partner, तीसरा रिटायरमेंट और चौथा डेथ। तो रिटायरमेंट और डेथ को अगर हम एक रीज़न माने, क्योंकि दोनों ही केस में पार्टनर फर्म से जा रहा है। तो अब इसको हम लोग डिस्कस करते हैं कि जब इस तरह की सिचुएशन बिजनेस में, Partnership फर्म में होती है तो क्या-क्या चेंजेस अकाउंट्स बुक में करना पड़ता है। आज हम लोग उसी टॉपिक पे, आ, डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि क्या-क्या चेंजेस अकाउंट्स बुक में किया जाए और कैसे किया जाए। इससे पहले मैं चाहूँगी कि आप इस सेशन को अंत तक देखें, ताकि इसमें जितनी भी बातें बताई गई हैं, जितने भी स्टेप्स आपको बताए गए हैं, वो आपको हेल्प करें। इससे बेस्ड, इस पर रिलेटेड जितने भी न्यूमेरिकल्स आपके सामने आएंगे उसको सॉल्व करने में आपको मदद मिलेगी। तो अब मैं बात करूं, और अगर आपको ये अच्छा लगा ये एपिसोड तो आप इसको लाइक करिएगा और अपने कमेंट्स बॉक्स में कमेंट ज़रूर डालिएगा ताकि मैं अपने सेशन में और भी बदलाव ला सकूं। तो अब हम चलते हैं टॉपिक की तरफ। आज का जो टॉपिक है, पहला टॉपिक रिकॉन्स्टिट्यूशन का डिस्कस करने जा रहे हैं, that is change in profit sharing ratio. By word it is very clear, by sentence you are understanding that what is going on. जो Profit Ratio था उसको बदल दिया जा रहा है, चेंज किया जा रहा है। तो अब इस चेंजेस में होगा क्या, जो पार्टनर्स हैं उनमें किसी को, अ, sacrifice करना पड़ेगा और किसी को Gain हो जाएगा। तो ये जो Gain और sacrifice होने की वजह से जिस आइटम पर इफेक्ट पड़ेगा, पहले उस आइटम की बात कर लें ताकि उसी को हम अकाउंटिंग ट्रीटमेंट में किस तरह से दिखाएंगे उसको हम लोग ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे।
आज जो टॉपिक है बेसिकली आप एक गुडविल, जो मैंने एक सेशन में स्पेशली वैल्यूएशन ऑफ गुडविल के बारे में चर्चा की थी, उसके सारे मेथड्स को एक्सप्लेन किया था। तो गुडविल एक आइटम है। दूसरा आइटम है किसी भी तरह का रिजर्व्स। जनरली अगर बिजनेस की बात करें तो दो तरह का रिजर्व्स क्रिएट किया जाता है। एक है जनरल रिजर्व जो जनरल पर्पस में हम यूज़ कर सकते हैं, और दूसरा स्पेसिफिक रिजर्व है। और अगर किसी भी तरह का प्रॉफिट बिजनेस में होता है तो उसको हम लोग क्रेडिट बैलेंस ऑफ पीएल, किसी भी तरह रेवेन्यू प्रॉफिट जो रेगुलर बेसिस में बिजनेस देता है उसको हम लोग रेवेन्यू प्रॉफिट से भी डिनोट करते हैं, पीएल अकाउंट से भी डिनोट करते हैं। तो if there is a credit balance of PL, अब आप बात आई क्रेडिट बैलेंस क्यों, because profit is also a liability for the business. तो किसी भी लाइबिलिटी का हमेशा क्रेडिट बैलेंस होता है, ये हम लोग बहुत पहले से जानते हैं। तो क्रेडिट बैलेंस ऑफ पीएल आपके पास है। और अगर हम बात करें डेबिट बैलेंस ऑफ पीएल की तो वो लॉस है, जो कि जिस डेट को ये चेंजेस हुआ अभी तक ये लॉस राइट ऑफ नहीं हो पाया है, तो इसको भी ध्यान देना होगा। ये आइटम भी इम्पॉर्टेंट है कि आपके बैलेंस शीट में क्रेडिट बैलेंस लाइबिलिटी साइड दिखेगा, डेबिट बैलेंस एसेट साइड दिखेगा। उसके बाद और भी कुछ ऐसे एक्सपेंस दिखेंगे लाइक एडवर्टीजमेंट, सस्पेंस एक्सपेंस, जो आपका अभी तक राइट ऑफ नहीं हो पाया। ये इसके बारे में अलग से हम एक एसेट्स की जान, जानते हैं, फिक्टिशियस एसेट, कि जो भी एसेट्स, जो भी एक्सपेंस अभी तक हम राइट ऑफ नहीं कर पाए हैं वो बैलेंस शीट के एसेट की तरफ दिखता है, because the benefit we are getting because of this advertisement suspense account, तो इसको हम लोग लाइबिलिटीज एसेट साइड में शो करते हैं। तो ये कुछ आइटम्स हैं जो मैं आपको डिस्प्ले कर रही हूँ, जिसका हम लोग ट्रीटमेंट कैसे करेंगे इसके बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे। तो इसके लिए स्टेप्स क्या होंगे? सबसे पहले अगर इस बात को मैं बहुत एग्जाम्पल से आपको समझाऊं तो आपको ज़्यादा बात समझ में आएगी। तो सबसे पहले एक Example लेते हैं। दो पार्टनर हैं ए और बी, और उनका जो profit sharing ratio है इक्वली है, वे इक्वली प्रॉफिट बांट रहे हैं। अब डिसाइड ये हुआ कि एग्रीमेंट में चेंजेस किया गया कि from first April 2021 they will share the profit equally. तो आप क्या देख रहे हो, Profit ratio three is to two से चेंज होकर इक्वल में चला गया। तो अब यहाँ पे उस डेट को आपके सामने जो आइटम्स की स्टेटस है, गुडविल की वैल्यू दिख रही है। जैसे मैंने Example से ले लूँ, गुडविल उस डेट को फर्म में तीस हज़ार का दिख रहा है। और अगर और अदर आइटम्स की बात करें तो उस डेट को हमारे पास जनरल रिजर्व सिक्सटी थाउजेंड का दिख रहा है। उसके बाद दूसरा आइटम है क्रेडिट बैलेंस ऑफ पीएल, वो भी आपका ट्वेंटी थाउजेंड का दिख रहा है। और एक और आइटम है जो आपका एडवर्टीजमेंट सस्पेंस अकाउंट जो एसेट साइड में नज़र आ रहा है, जो कि आपका ट्वेंटी थाउजेंड का है। तो ये मैंने Example से समझाने की कोशिश की ताकि आपको न्यूमेरिकल भी अच्छे से समझ में आए कि किस तरह से सिचुएशन में change in profit sharing ratio के सिचुएशन में हम किस तरह से अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करेंगे और किस तरह से उसके इफेक्ट को शो करेंगे। और सबसे ज़रूरी इसलिए इस टॉपिक में जानना हो जाता है क्योंकि हम अकाउंट्स बुक में रिकंस्टिट्यूशन में रिवीजन ना करके इसको कैपिटल अकाउंट से ही जो भी चेंजेस हुआ उसका जो इफेक्ट पड़ा कैपिटल अकाउंट के थ्रू हम उसको एडजस्ट कर दे रहे हैं। In spite of revising in all the books of account, simply by passing a single entry, adjustment entry को पास करके ही हम इस इफेक्ट को ख़त्म कर देंगे। तो ये बहुत आसान तरीका है एडजस्टमेंट्स करने का, क्योंकि यहाँ पे कोई नया पार्टनर फर्म में नहीं आ रहा है। आपसी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से जो भी चेंजेस की वजह से जो भी पार्टनर इफेक्टेड हुआ है, sacrifice किया या Gain किया, उसको हम लोग एंट्री के द्वारा भी सही कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं किस तरह से इसको सही किया जाए। तो सबसे पहले स्टेप्स की बात करें तो अगर ये सिचुएशन जो मैंने अभी आपको दिखाया वो सिचुएशन पे किस तरह से हम चेंजेस करेंगे उसके बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं। सबसे पहला स्टेप होगा, आप पहले कैलकुलेट करो कि कौन पार्टनर Gain कर रहा है, कौन पार्टनर sacrifice कर रहा है। तो आपको मैं दिखा रही हूँ, डिस्प्ले कर रही हूँ कि कैसे Gain और sacrifice निकालते हैं। बहुत ही आसान तरीके से चीज़ों को समझना है। जैसे three is to two old ratio है, one is to one new ratio, equal दो पार्टनर है तो वन इज टू वन. तो अब अगर हम निकालने जाएं तो आप क्या करो, ओल्ड माइनस न्यू करो। ओल्ड रेशियो है ए का थ्री बाई फाइव, ओके, और बी न्यू रेशियो उसका है वन बाई टू। और अगर आप इसको सॉल्व करते हो तो क्या आ रहा है, आप ध्यान से देखो, one by ten, one by ten आ रहा है। अब यहाँ पे one by ten positive figure है तो ये sacrifice है, ए sacrifice कर रहा है वन टेंथ, वन बाई टेन। अब इसी तरह से बी का निकाल लो, two by five minus one by two. आप जब सॉल्व कर रहे हो तो क्या देख रहे हो, इसका माइनस वन बाई टेन आ रहा है। Minus here refers to he is gaining, because of this change in ratio he is he is a gaining partner. तो आपको पहला स्टेप ये पता करना है कि who is gaining, who is sacrificing. ये आपने फर्स्ट स्टेप कर लिया। अब दूसरा स्टेप, गुडविल क्या दिया हुआ है, गुडविल क्या है उस डेट को फर्म का। तो आपको मैंने Example से जो बात की थी, गुडविल थर्टी थाउजेंड है, तो ये थर्टी थाउजेंड को आप क्या करो, वन टेंथ निकालो उसका थर्टी थाउजेंड का, वन टेंथ आता है थ्री थाउजेंड रुपीज़। अब ये आपका सेकंड स्टेप है, find out the proportionate amount of the goodwill, that what proportion you have calculated in first step. One by tenth आपने थर्टी थाउजेंड का निकाल लिया, ये सेकंड स्टेप है। थर्ड स्टेप में आप क्या करोगे कि एंट्री करोगे। Adjustment entry क्या होगी, गेनिंग पार्टनर को डेबिट कर दो और सैक्रिफाइसिंग पार्टनर को क्रेडिट करो। ये हम लोग पहले से जानते हैं कि जिसके कैपिटल को लेस करना है डेबिट करके करेंगे, जिसके कैपिटल को इंक्रीज करना है उसको क्रेडिट करके करेंगे, जो कि हम लोग पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट मेथड्स में भी इस पर डिस्कस कर चुके हैं। नहीं देखा है तो आप उस वीडियोस को देखें, आपके लिए ये हेल्प होगा। तो अब आप देखो कि थर्ड स्टेप में आपको एंट्री मिल गई। वो एंट्री क्या है? B's capital account debit to A's capital account. तो ये जो B's capital account because he is gaining and A's capital account credited because he is sacrificing. तो आप अमाउंट क्या दिखाओगे? 3000 डेबिट में ए बी के और ए के 3000। तो this is what entry you will pass in third step. तो एक बार फिर से मैं रिकैप करूं, पहला आपने क्या किया, गेन और sacrifice निकाल लिया by applying formula old minus new. While calculating whichever whoever is coming a negative figure that denotes a gaining and positive में आ रहा है तो that he is sacrificing. Second step में आपने क्या किया, गुडविल को proportionately जो proportion आया था उस proportion में वो amount पता किया, that is coming 3000 as if, if the goodwill is given 30,000. और एक बात और करूं, अगर goodwill का वैल्यू नहीं दिया हुआ है तो कैसे निकालना है उसको जानने के लिए आप मेरा वीडियो देखिए, valuation of goodwill, valuation method of goodwill. तो आपको सारे मेथड्स को मैंने वहाँ पे बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, average profit method, super profit method, capitalisation method. और अगर आपके क्वेश्चन में गुडविल का वैल्यू दिया हुआ है तो आप सेकंड स्टेप में प्रोपोर्शनेट अमाउंट निकाल लीजिए। और थर्ड स्टेप में आप क्या करें कि एंट्री पास कर दे। एंट्री में क्या होगा कि ए को आप क्रेडिट कर दिया, बी को आपने डेबिट कर दिया। तो this is what the way without affecting any books of account you can make changes in your partners capital account by passing this adjustment entry. ये तो हमने बात की गुडविल आइटम के साथ आपको किस तरह से ट्रीटमेंट करना है। अब मैं अगले अगले जो टॉपिक्स है, जो अलग जो आइटम्स हैं, लाइक आपने को मैंने बताया जनरल रिजर्व है, क्रेडिट बैलेंस ऑफ पीएल भी दिया हुआ है, एडवर्टीजमेंट सस्पेंस अकाउंट भी एक एसेट साइड में नज़र आ रहा है। इसका किस तरह से हम चेंज, किस तरह से हम adjustment entry पास करेंगे, तो आपने तो ऑलरेडी कैलकुलेट कर रखा है कि गेनिंग और सैक्रिफाइसिंग जो रेशियो आ रहा है वन बाई टेन ए का सैक्रिफाइसिंग और वन बाई टेन बी का गेनिंग। अब आप क्या करो कि जो भी आपका लाइबिलिटीज़ का आइटम है, अगर हम इस तीन आइटम में देखें तो दो आइटम लाइबिलिटीज़ का है, एक आइटम एसेट्स का है। तो कौन-कौन सा लाइबिलिटीज़ का है? General reserve plus credit balance of PL, दोनों को आप जोड़ दो। तो अगर आप जोड़ते हो 60,000 प्लस 20,000 तो आता है 80,000। अब आप क्रेडिट से आपके एसेट साइड का जो आइटम है एडवर्टीजमेंट सस्पेंस अकाउंट, वो 20,000 से नज़र आ रहा है, तो उस 80,000 में 20,000 घटा दो। तो नेट इफेक्ट कितना आएगा, net amount it is coming 60,000। आपका पहला काम होगा what amount is to be adjusted now, it is needed to be adjusted now. First you find it out, work out, rough work में आप निकाल लो। अब आप क्या करो, ऑलरेडी आप Gain sacrifice तो जान ही रहे हो, अब आप सीधे उस जो 60,000 जो नेट अमाउंट आया है उसका 1/10 जो आएगा that is 6,000, उस 6,000 को आप एंट्री से दिखा दो। Adjustment entry होगी 20 कैपिटल अकाउंट डेबिट 6,000 और A's capital account credit 6,000। तो ये जो आप कैपिटल अकाउंट लिख रहे हो या कभी करंट लिखोगे, ये भी एक, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो हमने ऑलरेडी एक एपिसोड में तैयार किया आपके लिए, that is a method of maintaining partners capital account. तो sometime it will be written as capital, sometime it will be written as current, it totally depends on which method is followed in that firm. Methods of maintaining capital account को भी समझना होगा। अगर क्वेश्चन में फिक्स कैपिटल दिया है तो it is quite understood that that firm follows fix capital method, तब आपको वहाँ पे कैपिटल की जगह पे करंट वर्ड यूज करना पड़ेगा, मतलब एंट्री होगी 20 current account debit 6000 to A's current account 6000। तो ये जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया विथ Example से एक्सप्लेन करने का पर्पस ये है कि अगर मैं सिर्फ बता दूं ये करो वो करो तो इससे आपको बात बहुत अच्छे से समझ में नहीं आएगी। अगर इसी बात को Example से आपको डिस्प्ले करके दिखाया जाए तो वो बात आपको ज़्यादा समझ में आएगी। और अकाउंटिंग जो है न्यूमेरिकल बेस्ड सब्जेक्ट है, जब तक हम न्यूमेरिकल के फॉर्म में उसको नहीं समझेंगे तो हमें बात समझ में नहीं आएगी। तो ये मैंने आज जो टॉपिक डिस्कस किया ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब थोड़ी सी बात करें कि किस तरह के क्वेश्चन आयर्स आपसे पूछे जा सकते हैं इस टॉपिक में। तो आपको सीधे पूछा जाएगा sometime find out the value of goodwill, find out the net amount that is needed to be adjusted at the time of change in profit sharing ratio, or sometime ask the who is gaining, who is sacrificing, find out the proportion. उसके बाद what net, net entry you are passing, who is debited, who is credited with what amount, that may be the question. तो आपको मैंने ये जो goodwill, debit balance of goodwill, uh, debit balance of PL का क्या मतलब होता है, that is a profit of the firm. Debit balance of PL का क्या मतलब होता है, तो that is a loss of the firm. तो इस तरह से आपको multiple types of questions can be raised in front of you. तो अगर आपको ये सारी पहला स्टेप्स मैंने क्या बताया, कैलकुलेट Gain और sacrifice, second step find out that value that is needed to be adjusted, that value if it is given it's okay, otherwise you have to work out. जैसा कि मैंने अभी आपको Example से बताया कि general reserve plus credit balance of PL minus advertisement suspense account, that net amount what it is coming 60,000.
ये आपका सेकंड स्टेप होगा। थर्ड स्टेप में उसको आप प्रोपोर्शन में बांट लो, sixty thousand, one tenth of sixty thousand, that is coming six thousand. और फोर्थ स्टेप में आपने क्या किया, एंट्री से उसको एडजस्ट कर दिया, जो पार्टनर sacrifice किया उसको क्रेडिट कर दिया, जो पार्टनर गेन किया उसको आपने डेबिट कर दिया। और कैपिटल इन्वॉल्व करे या करंट अकाउंट इन्वॉल्व करे, ये टोटली डिपेंड होगा कौन से मेथड से आप कैपिटल अकाउंट मेंटेन कर रहे हो। तो आज जो मैंने टॉपिक डिस्कस किया इसका रिलेशन डायरेक्ट प्रीवियस जितने भी सेशंस हमने आपके लिए तैयार किए, गुडविल वैल्यूएशन मेथड के बारे में बात की, दूसरा मैंने आपको ये जो methods of maintaining capital account की बात की, तीसरा जो पीएल एप्रोप्रिएशन बनाने के तरीके पे बात की। हर एक टॉपिक को रिलेट करके ये एक नया टॉपिक आपके सामने आता है। तो जिन स्टूडेंट्स को ये सारे टॉपिक्स उन्होंने सुने हैं, बनाए हैं, देखे हैं, उनको अब ये बात बिल्कुल क्लियर हो जाएगी कि what steps are required to get the adjustment entry. अब बेसिकली यहाँ पे इसी तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। तो ये जो मैंने आपको समझाया, उम्मीद है कि आपको Example से समझाने की कोशिश की ताकि आपको बहुत आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप इस टॉपिक को अच्छे से समझने में हेल्प हो। और इसी के साथ मैं आज का सेशन यहीं समाप्त करती हूँ। किसी भी तरह की अगर कोई परेशानी या कोई प्रॉब्लम्स आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें, जिससे ये समझ में आए कि मेरे बताने के तरीके आपको किस तरह से हेल्प कर रहे हैं। और इसी के साथ आज का सेशन यहीं समाप्त करती हूँ। नमस्कार।